दोस्तों, बिहार उपचुनाव से पहले नीतीश कुमार NDA का साथ छोड़ने का प्लान तैयार कर चुके हैं। इस एक खबर ने पूरी तरीके से भारतीय जनता पार्टी को अंदर तक हिलाकर रख दिया है। जिस तरीके से मीसा भारती ने दावा किया है कि चाचा अगर पलटी मारते हैं तो इस बार उनकी गारंटी कौन लेगा, तो क्या नीतीश कुमार ने पूरा मन बना लिया है कि NDA का साथ छोड़कर इंडिया गठबंधन में आने की पूरी तैयारी कर चुके हैं? क्योंकि जिस तरीके से भारतीय जनता पार्टी बिहार में खुलकर हिंदू और मुसलमान की राजनीति करना शुरू कर दी है, उसके एक नेता गिरिराज सिंह जो केंद्रीय मंत्री भी हैं, उन्होंने स्वाभिमान यात्रा निकाली है और साफ तौर पर जेडीयू ने उससे अपना पक्ष किनारा कर लिया है और कहा है कि किसी भी सूरत में हम इसको यहां पर होने नहीं देंगे, हम इसका समर्थन नहीं करते हैं और यात्रा का कोई मतलब नहीं है। और जिस तरीके से नीतीश कुमार ने डीजीपी के सामने कई बार हाथ जोड़े, तो क्या ये तमाम चीजें जो बिहार में होने वाली हैं, साफ तौर पर नीतीश कुमार किसी ऐसे दिन का इंतजार कर रहे हैं कि ताकि उस दिन दल बदल किया जाए, NDA का साथ छोड़ा जाए और इंडिया गठबंधन में फिर से आने की तैयारी कर चुके हैं। दोस्तों, खबर और भी है बिहार से जो निकलकर सामने आ रही है, हम एक एक खबर पर चर्चा करेंगे, लेकिन पहली खबर देखते हैं कि जिस तरीके से मीसा भारती ने पत्रकारों से कहा कि अगर चाचा पलटी मार कर आते हैं तो इस बार उनकी गारंटी कौन लेगा, वो महागठबंधन में आते हैं तो क्या फिर पाला बदलेंगे नीतीश कुमार, मीसा भारती ने कर दी गारंटी की बात। बिहार में अगले महीने 13 नवंबर को 4 सीटों पर उपचुनाव होने हैं, तो 2025 में बिहार विधानसभा का चुनाव भी है। इससे पहले बिहार में राजनीतिक हलचल भी तेज है। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार बार बार ये कह रहे हैं कि हम इधर NDA ही में रहेंगे, इंडिया गठबंधन में नहीं जाएंगे। लेकिन 17 अक्टूबर के कार्यक्रम में उन्होंने एक बार फिर से दोहराया और उसके बाद अब ये सवाल खड़ा हो रहा है कि क्या नीतीश कुमार पाला बदलने की सोच रहे हैं। मीसा भारती से जब पूछा गया कि क्या नीतीश कुमार फिर से इंडिया गठबंधन में आना चाह रहे हैं, तो उन्होंने साफ तौर पर कहा कि इस बार गारंटी उनकी कौन लेगा, क्योंकि जब पहली बार भी गए थे तो उन्होंने कहा था कि दोबारा अब कभी नहीं जाऊंगा, लेकिन फिर से वो पलटी मारकर चले गए। लेकिन जिस तरीके से नीतीश कुमार के खिलाफ भारतीय जनता पार्टी बिहार में जमीन तैयार कर रही है, नीतीश कुमार कभी नहीं चाहते कि हिंदू मुसलमान की राजनीति बिहार में की जाए, क्योंकि मुसलमानों का एक बड़ा वोट बैंक जो नीतीश कुमार के पास है, तो अगर भारतीय जनता पार्टी हिंदू और मुसलमान करती है तो नीतीश कुमार से ये वोट बैंक खिसक सकता है, जो चिंता लगातार जेडीयू को सता रही है। तो क्या नीतीश कुमार एक सही समय का इंतजार कर रहे हैं कि सही समय आए और उसके बाद फिर से पाला बदला जाए, क्योंकि अचानक फैसला लेने में नीतीश कुमार माहिर हैं। रातों रात फैसला कर लेते हैं और सुबह ये ऐलान कर देते हैं कि हम इनके साथ नहीं रहेंगे। देखिए, अचानक फैसला लेने में सीएम नीतीश कुमार माहिर।
मुख्यमंत्री नीतीश कुमार और उनकी पार्टी को लेकर इन दिनों चर्चा तेज है कि जेडीयू खत्म होने वाली है। जन सुराज के सूत्रधार प्रशांत किशोर समेत तमाम विपक्षी नेताओं का यह कहना है कि नीतीश कुमार अब पहले की तरह नहीं रहे। हालांकि इससे इनकार नहीं किया जा सकता है कि नीतीश कुमार के पास आज भी 14 से 15 परसेंट कोर वोट है। तो जिस तरीके से भारतीय जनता पार्टी के नेता ही एक तरफ केंद्रीय मंत्री गिरिराज सिंह लगातार नीतीश कुमार के रोकने के बाद भी जेडीयू ने कहा कि यात्रा नहीं होनी चाहिए, गिरिराज सिंह की यात्रा चालू है। और उसके बाद अररिया के सांसद ने जिस तरीके से बयान दिया है कि अररिया में जिसको रहना होगा उसको हिंदू बनना होगा, हिंदू के हिसाब से चलना होगा। जेडीयू की राह दूसरी है, बीजेपी दूसरे राह पर चल चुकी है। तो क्या भारतीय जनता पार्टी अपने नेताओं के जरिए से नीतीश कुमार के खिलाफ माहौल बनाना चाह रही है बिहार में? और नीतीश कुमार इन तमाम चीजों को देखकर समझ गए हैं कि NDA के साथ अब नहीं रहा जा सकता है, इसीलिए पाला बदलने की पूरी तैयारी कर रहे हैं। क्योंकि जब गिरिराज सिंह की यात्रा चल रही थी तो जेडीयू के प्रवक्ता ने साफ तौर पर कहा था कि इस यात्रा का हम समर्थन नहीं कर सकते हैं, यात्रा गैर जरूरी है। जेडीयू के राष्ट्रीय प्रवक्ता राजीव रंजन ने बीबीसी से कहा कि हमारी पार्टी के मुताबिक ये गैर जरूरी यात्रा है और भाजपा भी इसे निजी और व्यक्तिगत यात्रा बता चुकी है। उन्होंने कहा कि वैसी स्थिति में आप कोई भी कार्यक्रम करते हैं तो ये आपका निजी कार्यक्रम है। बिहार में हिंदू हो या मुसलमान, नीतीश कुमार की अगुवाई में सभी सुरक्षित हैं। लेकिन गिरिराज हिंदू स्वाभिमान यात्रा निकाल रहे हैं और जेडीयू के राष्ट्रीय प्रवक्ता कह रहे हैं कि चाहे वो हिंदू हो या मुसलमान हो, सभी नीतीश कुमार के नेतृत्व में सुरक्षित हैं। तो आप अंदाजा लगाइए, एक तरफ गिरिराज हैं जो हिंदू स्वाभिमान यात्रा निकाल रहे हैं और दूसरी तरफ अररिया के सांसद जिन्होंने साफ तौर पर यह कह दिया है कि अगर आपको अररिया में रहना होगा तो आपको हिंदू बनना होगा। जिसके बाद से ही अब बिहार की सियासत पूरी तरीके से तेज हो चुकी है कि नीतीश कुमार क्या भाजपा का साथ छोड़कर अब इंडिया गठबंधन के साथ आना चाहते हैं, क्योंकि जो उपचुनाव हो रहा है उसमें भारतीय जनता पार्टी ने 50 परसेंट अपना कब्जा जमा लिया है। चार सीटों पर उपचुनाव है, दो सीटों पर भाजपा ने अपने कैंडिडेट उतारे हैं, एक पर नीतीश कुमार और एक पर हम, यानी कि दो सीटें लेकर 50 परसेंट पर दावा पूरी तरीके से भाजपा ने ठोक दिया है। तो क्या नीतीश कुमार को यह भी कहीं ना कहीं चोट पहुंचा रहा है कि भाजपा पूरी तरीके से बिहार में कब्जा चाहती है और वो हिंदू और मुसलमान के जरिए से राजनीति पूरी तरीके से गरमाना चाहती है। भाजपा सांसद ने साफ तौर पर कहा कि अगर आपको बिहार के अररिया में रहना है तो आपको हिंदू बनना चाहिए। प्रदीप सिंह ने केंद्रीय मंत्री गिरिराज सिंह के नेतृत्व में निकल रही हिंदू स्वाभिमान यात्रा के दौरान अररिया में एक सभा को संबोधित करते हुए ये बात कही है। इसके जवाब में आरजेडी नेता तेजस्वी यादव ने ईंट से ईंट बजाने की चेतावनी दे दी है। तो दोस्तों, जिस तरीके से भाजपा के नेता ही अब नीतीश कुमार के खिलाफ माहौल बना रहे हैं, क्या इन चीजों को नीतीश कुमार भांप चुके हैं कि भाजपा हमारे खिलाफ ही पूरी तरीके से बिहार में माहौल बना रही है और चार सीटों पर जो उपचुनाव है, क्या उपचुनाव के बाद नीतीश कुमार NDA के साथ रहेंगे या इंडिया गठबंधन में आएंगे? क्योंकि उसके तुरंत बाद फिर से बिहार का विधानसभा चुनाव भी होना है और महाराष्ट्र झारखंड में जिस तरीके से चुनाव है, क्या इन चुनाव के नतीजों के बाद नीतीश कुमार पाला बदलने की तैयारी कर रहे हैं कि नतीजे पहले आ जाएं? झारखंड में जिस तरीके से नीतीश कुमार की पार्टी कई सीटों पर चुनाव लड़ना चाहती थी, लेकिन भाजपा ने सिर्फ एक सीट दी है, तो क्या इसकी वजह से भी नीतीश कुमार नाराज हैं? और बिहार में जिस तरीके से लगातार गिरिराज सिंह की यात्रा चल रही है और अब प्रदीप सिंह जो अररिया के सांसद हैं, उन्होंने साफ तौर पर एक सांप्रदायिक बयान दिया है। जेडीयू साफ तौर पर इससे पल्ला झाड़ चुकी है। वो नहीं चाहती है कि राज्य में कुछ ऐसी घटनाएं हों जिससे उसकी पार्टी को नुकसान हो। तो ये तमाम चीजें हैं, तो क्या नीतीश कुमार अब पाला बदलने की तैयारी में हैं? तो दोस्तों, जिस तरीके से भारतीय जनता पार्टी ने नीतीश कुमार के नेतृत्व वाली सरकार में दो डिप्टी सीएम बनाकर क्या नीतीश कुमार को कमजोर करने की साजिश रची थी? जिस तरीके से बिहार में जातिगत जनगणना की बात भी की जा रही है और नीतीश कुमार कहीं ना कहीं दबे आवाज में इसकी समर्थन भी कर रहे हैं, तो अब इस तमाम चीजों से यह समझा जा सकता है कि नीतीश कुमार कहीं ना कहीं भाजपा के गठबंधन में सहमत नहीं है। वो चाहते हैं और सही समय का इंतजार कर रहे हैं कि सही समय कब आएगा कि वो NDA का साथ छोड़कर इंडिया गठबंधन में जाएंगे। क्योंकि जिस तरीके से डीजीपी के सामने नीतीश कुमार ने हाथ जोड़कर कहा कि आप ये काम करवा दीजिए, क्या नीतीश कुमार अब इतने मजबूर हो गए हैं कि वो अधिकारी के सामने हाथ उनको जोड़ना पड़ रहा है, क्योंकि भाजपा ने दो डिप्टी सीएम बनाकर उनको पूरी तरीके से दबाने की कोशिश करी है। और नीतीश कुमार अब इस बात को क्या समझने लगे हैं, जिस तरीके से भाजपा के नेता के जरिए से बिहार में नीतीश कुमार के खिलाफ माहौल बनाने की तैयारी की जा रही है। और अब नीतीश कुमार जिस तरीके से मीसा भारती ने कहा कि अगर चाचा आते हैं तो इसकी गारंटी कौन लेगा कि दोबारा वो पलटी मारकर फिर से वहां नहीं जाएंगे, क्योंकि जब आए थे उसके बाद उन्होंने कहा था कि अब कभी वहां नहीं जाऊंगा, लेकिन फिर आने की तैयारी कर रहे हैं, तो क्या गारंटी नरेंद्र मोदी ये लेंगे कि पलटकर दोबारा उनके पास ये नहीं जाएंगे? इस पूरे मामले पर आप क्या सोचते हैं, आपकी क्या राय है? कमेंट बॉक्स अपनी राय जरूर दें और ऐसी तमाम खबरों के लिए देखते रहिए देशनीति। धन्यवाद।